आज लगातार हमारा मन दुखी रहता है, अशांत रहता है और कि हमें लगातार टेंशन बनी रहती है। सुबह से लेकर शाम तक की दिनचर्या में हमें बहुत सारे काम होते हैं और बहुत सारे काम हम सुचारू रूप से करते भी हैं। जब उन कामों को हम नहीं कर पाते तो फिर उन कामों के प्रति हमें टेंशन होना शुरू हो जाती है और उसी टेंशन से लगातार हमारा मन भी सुबह से लेकर शाम तक भारी हो जाता है। सुबह उठते अच्छे Mind से हैं, बहुत अच्छे संकल्पों के साथ उठते हैं, लेकिन दिन भर की रोज़मर्रा की चीज़ों में हम टेंशन ले लेते हैं और वह टेंशन ही कहीं ना कहीं हमारी बीमारी का कारण बनती है। हमारा मन भटकता रहता है और कहीं ना कहीं मन अशांत भी हो जाता है। तो उसी अशांत मन को शांत कैसे किया जाए, उन्हीं टेंशनों को खुशी में कैसे बदला जाए, उसी के ऊपर पर आज बात करेंगे। तो शुरू करते हैं। हमारे जीवन में खुशी कैसे लाएं, किस तरह से हम खुश रहें, ऐसा क्या करें जिससे हमारे जीवन में खुशियां आ जाए। आज बहुत सारे लाखों करोड़ों कमाने वाले व्यक्ति हैं, लेकिन आज उनके जीवन में खुशी नहीं है, उनके जीवन में आज संतुष्टता नहीं है। आज बहुत सारे लोगों को देखा है, वो लोग करोड़ों कमाते हैं लेकिन दो वक्त का सुकून से खाना तक नहीं खा सकते। बहुत सारी टेंशन है, बिजनेस बहुत बड़े हैं, बहुत माने ताने व्यक्ति हैं, लेकिन बावजूद इसके टेंशन बहुत ज़्यादा है। और वह टेंशन की मूल वजह क्या है? छोटी छोटी बातें। उसने मेरी बात नहीं मानी, मेरे बिजनेस में ऐसे ग्रोथ नहीं हुई, मेरा ये काम नहीं हुआ, अरे उसने मेरा काम नहीं किया। छोटी छोटी बातें हैं। कोई अगर हाई क्लास का व्यक्ति होगा लेकिन फिर भी वो फोर्थ क्लास के व्यक्ति से चिढ़ जाता है, अरे उसने मेरे लिए गिलास पानी का नहीं लाया, अरे उसने मेरा ये काम नहीं किया। अरे क्या है, आपका स्टैंडर्ड देखो और उसका स्टैंडर्ड देखो। अगर आप उस स्टैंडर्ड पर रहकर भी अगर टेंशन ले रहे हो इन छोटी छोटी बातों के लिए, तो वो आपको शोभा नहीं देता। जीवन में हमेशा याद रखें, हमेशा दिल बड़ा रखें। जितने भी काम आप दिन भर में करते हो, छोटे दिल के साथ ना करें। सभी को सम्मान देकर आगे बढ़ें। जो व्यक्ति सभी को सम्मान देकर आगे बढ़ता है वह जीवन में कभी भी दुख का सामना नहीं करता। जैसा दोगे वैसा आपको मिलेगा। कहते हैं ना कि जो दोगे तो ही तो मिलेगा। आपने अगर खुशी दी होगी तो सामने वाला रिटर्न में आपको भी खुशी देगा। आपने दुख दिया होगा तो सामने वाला रिटर्न में आपको दुख देगा। अगर आपने अच्छा उससे बोला होगा तो वह रिटर्न में आपसे अच्छा ही बोलेगा।
जीवन में बहुत सारे लोग आपसे मिलते हैं और बहुत सारे एक अच्छे फ्रेंड बन जाते हैं, गुड फ्रेंड बन जाते हैं। थोड़ी सी मुलाकात में हम उनको सब कुछ मानने लगते हैं, बहुत अच्छा एक तरह से रिलेशन हमारा डेवलप हो जाता है। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी मिलते हैं जिनको हम दुश्मन तक मान लेते हैं। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं हमारे संस्कार जो है वह टक्कर खाते हैं। उसके संस्कार अलग हैं, मेरे संस्कार अलग है। वह मेरे स्टेटस से मैच नहीं करता, मैं उसके स्टेटस से मैच नहीं करता। तो इसका मतलब क्या है कि मैं ईगो में जी रहा हूँ। ईगो का मतलब देह अभिमान। जिस व्यक्ति के अंदर देह अभिमान कूट कूट कर भरा होगा वह हमेशा ही टेंशन में रहेगा। वह हमेशा ये सोचेगा कि यार मेरे मान सम्मान में कोई कमी तो नहीं रह गई, मेरा मान सम्मान कहीं न कहीं दूसरा व्यक्ति ठेस तो नहीं पहुंचा रहा। जिंदगी भर उलझा रहेगा। मान सम्मान किस बात का? आपका स्टेटस है, आपके पद पोजीशन के अनुसार हर कोई आपकी रेस्पेक्ट करेगा, बशर्ते आपको रेस्पेक्ट करवानी आनी चाहिए। मान सम्मान आज बहुत सारे व्यक्ति हैं जिन्होंने किसी से जा जाकर ये नहीं कहा कि हमारा मान सम्मान करो, किसी को दबाकर ये नहीं कहा कि हमारा मान सम्मान करो। आज हमारे गांधी जी देखो, आज हम उनको महात्मा गांधी कहते हैं। महात्मा गांधी जी का मान सम्मान कुछ अंग्रेज भी करते थे। ऐसा नहीं कि उन्होंने मान सम्मान नहीं प्राप्त किया। पूरे भारतवर्ष में क्या पूरी दुनिया में उनका मान सम्मान है। तो आज आप सोचो कि उन्होंने मान सम्मान किसी को दबाकर थोड़ी लिया। लोगों ने उनके व्यवहार को देखकर, उनकी बोलवाणी को देखकर, उनके चाल चलन को देखकर अपने आप उनकी इज्जत किया करते थे। लोग उनकी बात माना करते थे। उनसे ज़्यादा लैंडलॉर्ड लोग थे उन ज़माने में। सरदार पटेल, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, पंडित जवाहरलाल नेहरू जैसे लोग जो उनकी बात को टाला नहीं करते थे। अब आप सोचो कि उन्होंने क्या किसी को ईगो के वश उनको दबाने की कोशिश थोड़ी की, लेकिन अपने आप रेस्पेक्ट मिली। तो ऐसे ही रेस्पेक्ट प्राप्त करने के लिए आपको कोई किसी को दबाने की आवश्यकता नहीं है, आपको किसी को चिल्ला के बोलने की आवश्यकता नहीं है। जितना ज़्यादा आप दूसरे की कदर करेंगे उतना ज़्यादा आपकी स्वयं की कदर होगी। अगर आप किसी बड़े ओहदे पर बैठे हैं, अगर मुस्कुराते हुए पियोन से आप छोटे से कर्मचारी से आप ये कह दें कि यार भाई एक गिलास पानी पिला दे, मुस्कुराते हुए अगर सामने वाले से कहेंगे तो वह मुस्कुराते हुए जवाब आपको क्या देगा, हाँ सर लाता हूँ।
तो इसका मतलब क्या है कि मैंने सामने वाले छोटे कर्मचारी को रेस्पेक्ट दी तो उसने भी मुझे क्या दी, रिटर्न में रेस्पेक्ट दी। हाँ सर लाता हूँ। इसका मतलब क्या है कि मुझे सामने वाले की इज्जत रखनी है तो वो अपने आप मेरी इज्जत रखेगा और अपने आप दूसरे व्यक्तियों से मेरी तारीफ करेगा, अरे यार सर बढ़िया है, सर बहुत अच्छे हैं। तो इसका मतलब क्या है, मैंने कोई उसको दबाकर इज्जत थोड़ी प्राप्त की, मैंने उसका सम्मान देकर इज्जत प्राप्त की। और उसने दस लोगों को और बताएगा तो वहां मेरी इज्जत घटी नहीं, वहां मेरी इज्जत और ज़्यादा बढ़ गई। तो इज्जत प्राप्त करना अपने हाथ में होता है। अपने इस ईगो को हमें मारना पड़ता है। देहाभिमान में जितना ज़्यादा रहोगे, ईगो में ज़्यादा रहोगे तो कोई आपकी इज्जत नहीं करेगा, चाहे आपके जेब में कितना ही पैसा हो, करोड़ों रुपए हो, लेकिन लोग आपको पीठ पीछे गालियां ही देंगे। सम्मान प्राप्त करना है तो सम्मान देना सीखो। सम्मान जितना ज़्यादा आप दूसरों को दोगे तो सम्मान उतना ही दुगना होकर आपके पास आएगा। तो इसलिए जीवन में हमेशा इन बातों का विशेष ध्यान रखें कि ज़्यादा ईगो में जीने वाला व्यक्ति कभी भी सम्मान को प्राप्त नहीं कर सकता। छोटे से छोटे कर्मचारी को, छोटे से छोटे व्यक्ति को, चाहे कितना ही गरीब तबके का व्यक्ति हो, अगर आप उसको भी सम्मान देकर बात करेंगे तो वो बदले में आपको दुगना सम्मान देकर बात करेगा। इसलिए कहा जाता है कि भाई जो आप दोगे वही आपको मिलेगा। धन्यवाद।